बाईस वर्ष से वह राजभर समाज के मां बहन बेटियों को टाली ट्रैक्टर पर लाद कर मूड़ी को गिना कर थोक भाव में सिर्फ वो बेचने का काम करते हैं। स्कूटर से आए थे, हम जैसे कार्यकर्ता उनको फार्चूनर तक पहुंचाए, लेकिन जब जब उनको हिस्सेदारी टिकट का मिला बंटवारा, सारा टिकट बेचकर मात्र बाप पुत तक ही सीमित रह गई पार्टी। पीला गमछा पहनकर थाने में जाइए, पीला गमछा से थाना चल, चलेगा कि संविधान से चलेगा? पानी पी पी कर भारतीय जनता पार्टी को जिसको इन्होंने गाली दिया, तमाम तरीके से ललका साड़ पियरका साड़ वहाँ भेजूंगा जहाँ गोरखपुर जहाँ भीख मांगने की ट्रेनिंग ट्रेनिंग दी जाती है। कार्यकर्ताओं को यहाँ माँ बहन की स्पष्ट रूप से गाली दी, हमारे पास वीडियो है, मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा। कहते हैं कि बब्बर शेर हैं, कभी कहते हैं गब्बर हैं। तो ये बताइए कि शोले पिक्चर का गब्बर क्या था, ईमानदार था कि लुटेरा था कि
लोकसभा चुनाव का आगाज हो चुका है और आप देख भी रहे होंगे कि हम घोसी में हैं। घोसी को ऐसे भी हॉट सीट कहा जा रहा है क्योंकि यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि कहीं ना कहीं डायरेक्ट तीन बड़े नेता जो है उनका लेना देना इस जगह से है। Om Prakash Rajbhar की बात हो, ए, ए के सिंह की बात हो, दारा सिंह की बात हो, तो ये सारे बड़े नेता हैं, उनका नाम इस सीट से जोड़ा जाता है, इसको बड़ी हॉट सीट बताया जा रहा है। और अभी हमारे साथ एक शख्स हैं पीला गमछा लिए हुए, और इसलिए पीला गमछा इस समय चर्चाओं में है क्योंकि Om Prakash Rajbhar ने एक बड़ी मन से ये कहा था कि आप ये गमछा ओढ़ कर जाइए और थाने पर जो है आपको देखकर ये मान लिया जाएगा कि Om Prakash Rajbhar आए हैं। इस तरीके की बात वो कहते नजर आते हैं। आपकी पार्टी उनकी पार्टी से जुड़ी हुई थी, सुहेल देव सम्मान स्वाभिमान पार्टी, वो टूट गई, अलग हो गई, कारण क्या है?
स्वाभिमान पार्टी। जी जी, ऐसा है देखिए, बाईस वर्ष से
आपने झूठ में तोड़ दिया, वो बड़े कद्दावर नेता बन गए हैं अब।
बाईस वर्ष से वह राजभर समाज के माँ बहन बेटियों को टाली ट्रैक्टर पर लाद कर मूड़ी को गिना कर थोक भाव में सिर्फ वो बेचने का काम करते हैं। स्कूटर से आए थे, हम जैसे कार्यकर्ता उनको फार्चूनर तक पहुंचाए, लेकिन जब जब उनको हिस्सेदारी टिकट का मिला बंटवारा, सारा टिकट बेचकर मात्र बाप पुत तक ही सीमित रह गई पार्टी। इसलिए वह पार्टी एक वंशवाद की पार्टी है, उनको मोतियाबिंद हो गया है। इसलिए माननीय महेंद्र राजभर जी के नेतृत्व में जो सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी का जो इसमें दो कलर हमारा हरा भी जुड़ा हुआ है। और एक आपने जो बात कहा कि पीला गमछा पहनकर थाने में जाइए, पीला गमछा से थाना चल, चलेगा कि संविधान से चलेगा? अभी तो फर्रुखाबाद में आपने उठा कर देखा, वहाँ का जिला अध्यक्ष को पीटा वहाँ का दरोगा, और उसके बाद अपने जिला अध्यक्ष को ही पहचानने से इनकार कर दिए। वह जिला अध्यक्ष कर अपने पूरी कमेटी के साथ बेचारा इस्तीफा दे दिया। तो इनका काम बस मन बोल, जितना ये बोल लें फालतू बोलते रहते हैं। सुबह कुछ और बोलेंगे, शाम को कुछ और बोलेंगे, दोपहर में कुछ और बोलेंगे। अभी तो बोले थे पानी पी पी कर भारतीय जनता पार्टी को जिसको इन्होंने गाली दिया, तमाम तरीके से ललका साड़ पियरका साड़ वहाँ भेजूंगा जहाँ गोरखपुर जहाँ भीख मांगने की ट्रेनिंग ट्रेनिंग दी जाती है, तमाम तरीके से इन्होंने बाबा जी को गाली दिया, कार्यकर्ताओं को यहाँ माँ बहन की स्पष्ट रूप से गाली दिया। हमारे पास वीडियो है, मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा। तो Om Prakash Rajbhar जी एक बड़ बोल नेता हैं और यहाँ के घोसी का नारा है घोसी बचाओ बाहरी भगाओ। अभी घोसी उपचुनाव में Om Prakash Rajbhar बाप पुत्र दोनों लोग, महतारी बेटी धिया दामाद सब लोग यहाँ कैंपिंग किए।
और इतने वोटों से हम लोग उनको हरा कर भेजे कि उनकी जमानत जब्त हो गई। कहते थे कि अखिलेश जी को मैं सफाई भेज दूंगा, उनको तो हम लोग उपचुनाव में बनारस भेज दिए हैं। ये तो थेथराई करने यहाँ पे आ रहे हैं। आ, कोई नई बात नहीं है कि Om Prakash Rajbhar का लड़का चुनाव यहाँ लड़ रहा है, वह दो तीसरा चुनाव लड़ने जा रहा है। एक चुनाव बांसडीह में लड़ा था सत्रह में भारतीय जनता पार्टी के साथ, जमानत जब्त हो गई। समाजवादी पार्टी गठबंधन में शिवपुर विधानसभा वाराणसी में आती है, मोदी जी के संसदीय क्षेत्र में, वहाँ भी उसकी जमानत जब्त हो गई। और तीसरा एक देहावत में कहावत है कि एक बुजरी दुई बुजरी तीसरी बुजरी में घर बुजरी, तो यहाँ से इनकी राजनीति एकदम समाप्त हो जाएगी। इनका बोरिया बिस्तर बांध कर घोसी की जनता इनको भेजने के एकदम तैयार है। जो बाईस साल से थोक भाव में अब बेचने का जो ऑटो के गरीबों के ऑटो को जो सौदा करते हैं, इनको पूरा जनता और राजभर समाज इनको जान चुका है। इनका जमीन पर कुछ नहीं है।
आपके अकेले बोलने से राजभर समाज आपके साथ आ जाएगा, उनके साथ नहीं जाएगा।
अकेले नहीं, आप यहीं घोसी उपचुनाव का बूथ उठाकर देख लीजिए, यह बाहुल क्षेत्र है घोसी, यहाँ पर सत्तर हजार राजभर मतदाता हैं। और उठाकर देख लीजिए पूरे के पूरी वोट समाजवादी पार्टी के पाले में हम लोग डलवाने का काम किए। गठबंधन समाजवादी पार्टी पीडीए के हम लोग साथ हैं। जब उपचुनाव हमारे
वो तो कह रहे हैं हम बब्बर शेर हैं, मोदी और योगी के बाद अगर किसी बड़े नेता के पास कोई बड़ी ताकत है तो वो हम हैं, और आप कह रहे हैं कि उनको यहाँ से भगा देंगे, उनका जमानत जब्त कर देंगे, कैसे होगा ये?
कभी कहते हैं कि बब्बर शेर हैं, कभी कहते हैं गब्बर हैं। तो ये बताइए कि शोले पिक्चर का गब्बर क्या था? ईमानदार था कि लुटेरा था कि डाकू था कि चोर था कि शाह था? डकैत था। तो यह राजभर समाज के वोटों पर जो डाका ये बाईस साल से डाल रहा है, अब इसकी डकैती का समापन होने के लिए अमिताभ बच्चन का उदय हो चुका है और धर्मेंद्र का, इनका सफाया तय है। और इस बार के बाद Om Prakash Rajbhar की पार्टी से कोई पार्टी गठबंधन नहीं जिंदगी में कर सकती है, क्योंकि इनका अब जमीन पर कुछ रह नहीं गया है। सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी ने अपना यहाँ पर जलवा बिखेरा है। अभी उपचुनाव घोसी देख लीजिए उठाकर कितने वोटों से हम लोग ने यहाँ से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को जीता कर हम लोग सदन में भेजने का काम किए। और घोसी यह स्वर्गीय कल्पनाथ राय की धरती है, जो जिन्होंने जिला को पैदा किया, जिला बनाया, विकास किया। उसके बाद जो विकास की पहिया ठप है, सारे बाहरी लोग यहाँ पर कब्जा करते हैं। आजमगढ़ है तो कभी ये बनारस से आ रहे हैं, तो इसलिए बाहरियों खदेड़ा तय होना है। और पूरी जनता अब जागरूक हो चुकी है और लोकल ही यहाँ से चुनाव जीत कर जाएगा।
तो आपको लग रहा है कि उनका जलवा नहीं चलेगा Om Prakash Rajbhar के जो बड़े बेटे हैं अरविंद का?
अरविंद का दो बार तो मैं बताया आपसे ना, चुनाव लड़के जमान जब्त करा चुके हैं।
यहाँ पे चलेगा कि नहीं जलवा?
यहाँ कैसे चलेगा भाई? यहाँ क्या है उनका कि यहाँ उनका जलवा चले?
हमारे समाज से आने वाले लोग हैं, कह रहे हैं जो हमें जिताएंगे, आशीर्वाद देंगे।
अरे तो यही तो अभी कह रहे थे कि चौहान और राजभर मिलकर चापेंगे तो दारा भैया अकेले जीत जाएंगे, दो ये जतिया को लेकर। तो कहाँ गए? तिरालीस हजार वोट से कोई विधायक जीतता है उत्तर प्रदेश में? कोई जीता है? यह घोसी की प्रथम सीट है कि तिरालीस हजार से माननीय सुधाकर सिंह को हम लोग जिता कर यहाँ से भेजे। हमारा कैंडिडेट का पर्चा खारिज हो गया, मजबूरन हम लोग गठबंधन कर लिए समाजवादी पार्टी से।
और अब तो ओरिजिनल गठबंधन हो गया है और ये गठबंधन दीर्घकालीन गठबंधन है, लंबा गठबंधन चलेगा पीडीए के साथ।
गठबंधन पे तो यकीन ही नहीं होता है। आज सुबह यहाँ पे हैं, कल कहीं और चले गए, तो किसके गठबंधन पे क्या यकीन किया जाए?
नहीं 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 नहीं, ये Om Prakash Rajbhar जो बाप पुत की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, जो बनाकर कुछ राजभरों को लिया कर वह जो थोक भाव में बेचने का काम करते हैं, वह थूक कर चाटते हैं, कभी भाजपा के यहाँ, कभी सपा के यहाँ, कभी कांग्रेस के यहाँ, कभी बसपा के यहाँ। हम लोग का वह नेता माननीय महेंद्र राजभर जी ऐसे नहीं है। हम लोग का यह दीर्घकालीन समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन है और हम लोग पीडीए के साथ हैं। और संविधान को बचाना है, देश खतरे में है। इनसे पूछो, भाजपा से पूछिए आप कि बाईस करोड़ नौकरी अभी कहाँ गई, तो कहते हैं राम मंदिर बन गया। इनसे पूछो काला धन कहाँ गया, कहते हैं कि राम मंदिर बन गया, राम मंदिर तो झांकी है, मथुरा काशी बाकी है। इनसे आप पूछिए कि
वो देखिए वो बाबा जो है वो नाराज हो रहे हैं।
इनसे पूछिए कि पंद्रह लाख रुपया जो हर खाते में आना था आ गया, तो कहते हैं कि कश्मीर को मैंने पाकिस्तान में मिला दिया, कश्मीर को मैंने पाकिस्तान में था भारत में मिला दिया। यह मतलब मुद्दे से हटाकर पाँच किलो राशन जो दे रहे हैं ना, यह गरीबों को अस्सी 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 करोड़ गरीबों को बताते हैं कि हम देते हैं राशन, तो आखिर में दस साल से इनका विकास कहाँ गया कि क्यों उतना अभी गरीबी पड़ी हुई है भारत के अंदर। पाँच किलो राशन नहीं, यह गरीबों को स्लो पॉइजन दिया जा रहा है, यह स्लो पॉइजन है। और संविधान को जो बेच रहे हैं, रेलवे बेच दिए, पीएसएनएल बेच दिए, सारी चीज़ बेचकर जो हम लोग का आरक्षण को या डाका मारने जा रहे हैं, इसलिए आज पीडीए एक होकर और उनको हराने का काम करेगी।
अच्छा, आप शुरुआत में कहीं ना कहीं Om Prakash Rajbhar को सपोर्ट करती रही, आ, आप भी के कार्यकर्ता के रूप में उनके साथ रहे, तो आखिर उनकी नीतियाँ क्या, कौन सी नीतियाँ आपको अच्छी नहीं लगी या कौन सा ऐसा काम आपको अच्छा नहीं लगा? क्योंकि वो बता रहे हैं कि आ, उनकी जो छवि है वो जनता के बीच में बहुत पॉजिटिव गई है और एक गद्दावर नेता बन रहे हैं, और आपको क्या उनमें कमियाँ नजर आई?
देखिए, जो सत्रह टिकट इन्होंने पाया, सत्रह टिकट में हम लोग का यही फरमान था कि आप कम से कम इसमें से पाँच राजभर लड़ा दीजिए, पाँच सात ठो बेच दीजिए, अपने बाप पुत और अपनी महतारी को भी लड़ा दीजिए, कोई हम लोग को दिक्कत नहीं है। लेकिन जो कार्यकर्ता, डोनेट कार्यकर्ता, जो आपको कोई पंद्रह साल दिया अपनी जवानी, कोई दस साल दिया, कोई उन्नीस साल दिया, अट्ठाईस साल दिया, मैं तो उनके साथ चार ही साल था।
आप कितने साल दिए? आप कितने साल दिए?
मैं उनको दो हज़ार चार ही पाँच में जान गया कि बहुत बड़ा बहुरुपया है। तो यहाँ से चंद्रदेव राजभर को हम लोग समाजवादी पार्टी से सांसद बनाकर भेजे।
अच्छा।
उस समय इनकी जवानी थी, लड़े तो थे। अभी अगला लोकसभा चुनाव लड़े थे अकेले, उठाकर देख लीजिए अड़तीस हज़ार कुल टोटल वोट पाए थे। कैसे ये जीत रहे हैं? एक लाख से हरा कर इनको हम लोग भेजेंगे यहाँ से, एक लाख से, और फिर आप आइएगा चुनाव के बाद यही इंटरव्यू मेरा लीजिएगा, एक लाख से हार के चुनाव जाएंगे। इन ओम प्रकाश की छड़ी बगैर किसी सहारे की खड़ी नहीं होती है। यही तो हम लोग का सवाल था कि आप हम लोग को मत चुनाव लड़ाइए, महेंद्र राजभर जी को मत लड़ाइए, वो तो एक बार लड़ चुके थे सत्रह में, लेकिन पांच कार्यकर्ता यहाँ से भेजिए जिसमें जहाँ पर समाज का हिस्सा और बखरा जहाँ मिलता है, जिसमें लखनऊ में अल्लाह कर यहाँ करेंगे। दुनिया चांद और सितारों पर बसने की बात करती है, लेकिन आज भी मेरा राजभर समाज रोटी कपड़ा मकान नैतिक शिक्षा उत्थान के लिए तरस रहा है। पूरे इस घोसी लोकसभा के अंतर्गत आप राजभर बस्तियों का दौरा कर लीजिए, सबसे जो बदतर स्थिति हालात आज इस देश के अंदर है तो वह राजभर समाज की है। हमारा एस टी एस टी का जो आरक्षण का मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भेजा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को, दोबारा फटकार भी लगाई, फिर भी बाबा साहब ने नहीं भेजा। आखिर में ये जब गठबंधन किए तो सिर्फ मंत्री बनने के लिए, टिकट के लिए, समाज के लिए इन्होंने क्या मुद्दा रखा भाई? समाज की वहाँ बात करते कि हमारा यहाँ पर एस टी आरक्षण का आप हमारा कर दीजिए, डबल इंजन की सरकार है, तो हम मानते कि चलिए हमारा नेता है ये। ये नेता क्या है? ये तो बाप बेटा की तब पार्टी हो गई, एक प्राइवेट लिमिटेड फर्म है ये, बस बेचो और अपने घर भर को बस बनाओ, बस इनका यही फंडा है, बेचने का काम है। ये बताइए कि यही बगल की सीट है मऊ सदर, इसी लोकसभा में पड़ती है। अब्बास अंसारी, मुख्तार अंसारी माफिया डांड का लड़का है, क्या इनके पार्टी का कार्यकर्ता था कि इनका रिश्तेदार था? छः करोड़ लिए, छः करोड़। बगल में यही बेलथरा रोड सीट है, हंसूराम I S से पी सी एस रिटायरमेंट है, छः करोड़ रुपया लिए, फ्लैट लिए, टिकट बेच दिए। कार्यकर्ता इनका एक दिन का नहीं था। क्या इनके पार्टी में चमार कोई कार्यकर्ता नहीं था? जब ऐसी सीट थी तो दूसरे को दे दिए होते। यही आप चले जाइए, बगल में जखनिया सीट है, एसी सीट थी, एक दिन अब कार्यकर्ता वो नहीं है बेदीराम, और उनकी बेदीराम की औरत ब्लॉक प्रमुख है भाजपा से, और ये तो इनके पार्टी से विधायक हैं, एक दिन भी कार्यकर्ता नहीं थे। बगल में जो है कि पलना सीट है आजमगढ़ में, वहाँ से आईएएस की औरत को टिकट लेकर आठ करोड़ रुपया में यह टिकट, आईएएस की औरत हैं, उनको ये टिकट देकर बेचने का काम किए। आपके बस्ती में महादेवा सीट है, वहाँ भी इन्होंने टिकट बेच दिया, चाहे देवरिया में खड्डा की सीट रही हो, ये सारी सीटों को थोक भाव में बेचकर मात्र बाप बेटा ही चुनाव लड़े, बस बाप बेटा तक ही पार्टी सीमित रह गई। बाकी कार्यकर्ता सिर्फ इनका झंडा डंडा ढोएंगे, टाट बिछाएंगे, चौकी लगाएंगे, लाउडर लगाएंगे ज़िंदगी भर इनका। तो इनका इनका जो मोतिया बिंद हो गया था, इनका ऑपरेशन करने के लिए सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी का जो उदय हुआ है, अब एक राजभर समाज को विकल्प मिल गया है। इस विकल्प के साथ तेजी के साथ हम लोग गांव चलो अभियान निकाले हैं और हम लोग दो हज़ार सत्ताईस की तैयारी मानकर चल रहे थे, लेकिन उन्नीस बीस महीना के अंदर पार्टी के अंदर हम लोग की बने हुई, बीच में चुनाव आ गया। एक भी सीट देते हैं माननीय अखिलेश यादव तो उनके हम सिंबल पर चुनाव लड़ सकते हैं, नहीं भी देंगे तब भी हम पीडीए के साथ हैं और संविधान को बचाने के साथ हैं।
देखिए, ये वाला लोकसभा सीट जो है वो ऐसे भी कई बार चर्चाओं में रहता है और ये बताया जा रहा है कि जो एक तो बड़े-बड़े नेताओं का गढ़ तो है ही, और दूसरा जो स्थानीय पार्टियां हैं उनका भी बड़ा पकड़ जो है वो माना जा रहा है इस सीट को लेके। और अभी जब विधानसभा का उपचुनाव हुआ था, आप भी तो इसी पार्टी से हैं, सेम ही तो गमछा ओढ़े हुए हैं, काहे गुस्सा आए थे अभी थोड़ी देर पहले? वहाँ कोई कान में बता दिया क्या कि जीते उतेंगे नहीं, इसीलिए पारा हाई हो गया?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
हम्म, कैसी बात है तब?
कुछ आपस में लोग जैसे कोई आदमी से बुद्धिजीव से नहीं लोग हंसी मजाक करते हैं, तो हम इन लोगों को बिगड़ा कि भाई जैसे कह दिए कि भाई अब सभी पियरका वाले जेल जाएंगे, <laughs> तो हमने बिगड़ा तो लोग भाई चुप रहिए आप लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ये सब सवाल खड़े हैं बहुत।
और हम लोग हैं नेता साइड में हैं, हमेशा बोलते भी हैं।
हम्म। आप लोग तो Om Prakash Rajbhar के साइड में भी थे पहले।
उनको सदन जाना था, सदन में हम हम लोगों ने पहुंचाने का काम किया।
हम्म।
और जब सदन में पहुंचा दिया गया
हम्म।
तो जो है उन्होंने कार्यकर्ताओं को सम्मान देने का काम नहीं किए।
हम्म।
जब कार्यकर्ताओं को सम्मान देने का काम नहीं किए तो कार्यकर्ताओं ने छोड़ करके भाई अपना एक रास्ता अपनाया कि इन्होंने कार्यकर्ताओं का जो भी पार्टी कार्यकर्ताओं को सम्मान देता है तभी वो पार्टी आगे जाती है, निकलती है।
हम्म। दूसरा पार्टी बना ली। हम्म। हम्म। पीछे भगवा वाले भैया आ गए हैं। हाँ भैया, कल तक कल तक पानी पी पी के गाली दे रहे थे Om Prakash Rajbhar, आज उन्हीं से दामन थाम लिए, क्या बात है।
क्या करेंगे भाई, दामन नहीं थामेंगे तो ओम प्रकाश का गुजारा कहाँ है।
हाँ, दया दृष्टि से थामे हैं क्या कि कि अपनी सीट बचाने के लिए थामे हैं?
और क्या, दया दृष्टि तो है ही। अब वही समझिए, सीट बचाने या दया दृष्टि दोनों ही जरूरी है।
हम्म।
अभी हिंदुस्तान के अंदर और हिंदू हिंदू समाज के लिए अभी मोदी और जोगी जैसे नेता के भी बीसों साल तक ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
और ये लोग भ्रष्टाचार में लिप्त नेता हैं।
कौन लोग?
अरे ये तमाम जो इंडिया गठबंधन वाले हैं, इन्हें अगर जो ये भाजपा का दामन नहीं थामेंगे तो इन्हें गुजारा भी कहीं नहीं है, इसलिए इनको जरूरी भी है जाना।
हम्म। हम्म। तो भाजपा का दामन थामिए और सारा पाप धोइए।
नहीं, पाप नहीं धोइए, अगर जो ठीक है भाई जा करके अगर जो उसके रास
हैं। तो इसका मतलब शरीफ रहे होंगे तब Om Prakash Rajbhar, तभी तो अपनी पार्टी में आप शामिल किए होंगे आप लोग।
अरे हाँ भाई, उनके अंदर कुछ अच्छाइयाँ थी जिससे वो शामिल हुए।
क्या अच्छाइयाँ थी वही बता दीजिए। अच्छा थोड़ा।
अरे अच्छाइयाँ
यहाँ पे तो लोग बता रहे हैं कि अपने ही समाज के लोगों का साथ नहीं दिए। अभी यही चाचा बता रहे हैं कि
नहीं, ऐसा है देखिए, अच्छे लोगों का हर आदमी विरोधी होता है।
अच्छा,
तो ओम प्रकाश के अंदर कुछ अच्छाइयाँ तो है ही हैं जिसके वजह से इनके समाज और गठबंधन के, अरे इंडिया गठबंधन के लोग उनका विरोध कर रहे हैं।
बता दीजिए क्या अच्छाइयाँ हैं थोड़ा। हम्म।
यही अगर जो मान लीजिए कि जब सपा में थे तो यह भाजपा के लोग और लोग भी विरोध किए और भाजपा में फिर चले गए।
हम्म। हम्म।
जब जाने कि भाई हमारा यहाँ गुजारा नहीं है, हम यहाँ नहीं रह पाएंगे, तो वो चले गए भाजपा में।
हम्म। हम्म।
तो भाई अच्छाई रही होगी तभी तो गए हैं।
हम्म। इस चुनाव में इनके साथ है, अगले चुनाव में किसी और के साथ होंगे, फिर पता चलेगा जिनके साथ है उन्हीं के साथ नहीं है।
भाई कहने का मतलब ये है कि उनका तो है कि मान लो आज यहाँ है कल वहाँ चले जाएंगे, लेकिन उन्होंने कह के गए हैं कि अब हम फिर दोबारा कहीं दूसरी जगह नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो अब अच्छी बात है कि रहें।
एक जगह कहीं सोशल मीडिया पे मैं कमेंट पढ़ रही थी, उसमें लिखा हुआ था कि Om Prakash Rajbhar बिना पेंदी के लोटा हैं, वो कभी इधर जाते हैं, कभी उधर जाते हैं, कभी उधर जाते हैं। तो आज आपके साथ है, पता चले अगले चुनाव में किसी और के साथ गए, फिर आप ही के पार्टी का भेद खोलने लगे।
असल बात है असल बात है कि उनकी बिरदरी पूरा बिना पानी की लोटा है, वो कभी इधर रहेगी कभी उधर रहेगी, तो उसकी बतिये क्या कर रहे हैं ये।
हाँ। हाँ, लेकिन कुछ तो अच्छा ही है, नहीं?
हाँ, कुछ तो अच्छा ही है।
हाँ, अभी क्योंकि इन, उन, उनका और इनका साथ है, दोनों का, दोनों पार्टियां जुड़ी हुई हैं, तो अभी कुछ तो जो है उनमें कुछ तो मीठा है, बाकी जो खट्टा है उसकी बाद में बात करेंगे।
यहाँ और थोड़े यूथ दिख रहे हैं। भैया बताइए, आपके क्षेत्र में कुछ मुद्दा वुद्दा है या जाति जनगणना के आधार पे ही, जाति के आधार पे ही वोट पड़ेगा इस बार?
नहीं नहीं, बिल्कुल जाति के आधार पे वोट नहीं पड़ेगा। ये जो भ्रम में लोग हैं कि जाति के आधार पे वोट पड़ेगा, विकास के आधार पे ही वोट पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा। हम्म। क्या है विकास बताइए। अब मैं मान लेती हूँ कि 10 साल में 5 काम गिनाइए जो आपके क्षेत्र में हुआ है। देश का मुद्दा ना बताइए, अपना लोकल बताइए।
बिल्कुल, अभी बिल्कुल आपके सामने ही दिख रहा है।
हम्म।
ये जो रेलवे स्टेशन आपके सामने दिख रहा है, चमचमा रहा है ना।
हाँ, चमचमा रहा है नया। हम्म, एक और बताइए, 3 को बता दीजिए।
बाकी और और भी बहुत और भी बहुत सारे काम।
अच्छा।
ठीक है, गरीबों को अभी जो राशन मिल रहा है, ठीक है, गरीबों को घर मिला, सही है ना।
हम्म, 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 हम्म,
और भी बहुत सारी चीज़ें मिली है गरीबों को।
हम्म,
तो विकास के मुद्दे पे ही चुनाव लड़ा जाएगा, यहाँ जातिगत कोई काम नहीं होगा।
हम्म।
हाँ
तो ये जो इनसे गठबंधन हुआ है उसको कैसे देखते हैं?
जी। गठबंधन हुआ है तो आपस में सोच विचार करके, ये तो ऊपर से लोग सोच विचार करके गठबंधन किए।
नहीं, आपके नजरिए से कैसा है ये?
सही है, गठबंधन किए वो अपने हिसाब से सही किए होंगे, उनकी सोच है, नेताओं की सोच है।
सही है। हम्म।
जी।
लोग तो कुछ कम है, लेकिन तब भी फिर क्योंकि चुनाव का माहौल आ गया है तो हम जानने और समझने आ गए हैं कि इस बार क्या क्या मुद्दे हैं और इस बार जीत कौन रहा है आपके क्षेत्र से, जीतेगा कौन इस बार,
और मैडम क्या पूछ रहे हैं? और जो जनता के साथ रहेगा वो जीतेगा।
कौन है जनता के साथ? सब सारे नेता तो यही कहते हैं कि हमसे बड़ा हितैषी तो कोई है ही नहीं जनता वाला।
जो जनता नहीं, किसान त्रस्त है, बेरोजगार है, परेशान है, बेहाल है।
हम्म,
हाँ, एकदम भुखमरी का शिकार किस, किसान है। पहले तो हम अपने किसान को देखेंगे जो अन्नदाता है।
हम्म।
हाँ, उसके बाद तो हम किसी के।
दो हजार रुपये डायरेक्ट पहुंचाया जा रहा है, आप कह रहे हैं हताश है, निराश है, परेशान है।
अरे वो नहीं कि दो हज़ार है, चार सौ का जो सिलेंडर मिल रहा था वो बारह सौ से एक हज़ार पर आ गया। आज फिर इलेक्शन आ गया तो नौ सौ रुपये का। क्यों नहीं हमको चार सौ रुपये में मिल रहा है?
वो बुलाइए उन भैया को, कहाँ गए वो? कह रहे हैं चौतरफा बयार है भाजपा वाले।
क्यों नहीं हमको मिल रहा है? हमको क्यों नहीं? इंटरनेशनल मार्केट में गैस डीजल का दाम कितना गिरा है कांग्रेस सरकार के जाने के बाद, आज वो हम कितना महंगा खरीद रहे हैं।
हम्म, हम्म,
ये सब कहाँ जा रहा है हमारे देश का पैसा?
हम्म। कहाँ जा रहा है पूछिए, कहाँ जा रहा है?
कहाँ जा रहा है पैसा? हमारे देश का पैसा कहाँ जा रहा है भाई?
जनता है आप।
ये कहाँ जा रहा है?
हम्म,
जितने भी परीक्षाएं हो रहे हैं, परीक्षा हो रही है, वो सब जो है लीक हो जा रही है। कहाँ सुरक्षा? जब सुरक्षा व्यवस्था नहीं कर पा रहा हो तो हटो गद्दी छोड़ के।
हम्म।
जब सुरक्षा व्यवस्था नहीं कर पा रहे हो तो गद्दी छोड़ के हट जाइए, फिर क्या फायदा है इस सब?
आप बताइए बाबा,
हम लोग पहले किसान है।
हम नहीं बोल पाएंगे।
आप नहीं बोल पाते हैं क्यों?
नहीं।
कहीं चाचा, कहीं चाचा हो किसान और इनके अकाउंट में पहुंच रहा हो दो हजार रुपया और बगल वाले भैया कह रहे हैं कि दो हजार रुपया से कोई फायदा नहीं है, तो कैसे बोलेंगे?
क्यों नहीं मैडम? हम लोग किसान हैं, पहले हम लोग किसानों के साथ हैं, अन्नदाता हैं।
हम्म,
हाँ, हम लोग अन्नदाता के साथ, हम लोग किसी पार्टी के साथ, किसी नेता के साथ नहीं।
हम्म।
हाँ।
तो डायरेक्ट पैसा पहुंच रहा है, अब क्या चाहिए बताइए?
खाद कितनी महंगी हो गई, जो पचास किलो की खाद थी वो चालीस किलो की हो गई।
हम्म,
डीजल हमारा कितना महंगा है, हम
हाँ, क्या कह रहे हैं?
दाम भी बढ़ गया है।
किस चीज़ का दाम बढ़ गया?
दाम भी बढ़ गया, खाद का दाम बढ़ गया, जुताई का दाम बढ़ गया।
खाद का जो है दो हज़ार देते हैं तो खाद से निकाल लेते हैं, फ़ायदा फिर क्या है? देने का कोई मतलब होता है ना। एक तरफ महंगाई
महंगाई मुद्दा है क्या?
हाँ, महंगाई, दवा इतनी महंगी है कि सर्दी बुखार की दवा के लेने के जाए तो चार सौ पाँच सौ रुपया जब हम रख लेंगे तब न जाएंगे।
बहुत है, तनी मनी थोड़ी है।
तो कई रोज तो
पहले दवा बहुत सस्ती मिलती थी जो है।
ये सब जो ये छोटा छोटा मुद्दा आप लोग बता रहे हैं, नौकरी, महंगाई, ये सब, जब भाजपा की बयार चढ़ती है सब मुद्दा उधिया जाता है कहीं,
तो हम लोग छोटे आदमी हैं, नहीं तो हम छोटे आदमी हैं, उधिया जा हमारा उससे नहीं, जो हमारा निजी मामला है हम अपनी निजी बात बताएंगे, हमको दुनिया से क्या लेना।
तो वोट बटन दबाते वक्त याद रहेगा ये महंगाई और ये
सब सब याद रहेगा, सब याद रहेगा। जो किसानों की बात करेगा हम लोग उसके साथ रहेंगे।
कौन कर रहा है किसानों की बात?
और राकेश टिकैत हैं, बॉर्डर पे खड़े हैं।
हम्म, हम्म,
हाँ, राकेश टिकैत बॉर्डर पे खड़े हैं हम लोग।
उन पे यकीन है कि वो किसानों का,
हाँ, अरे लड़ रहे हैं बेचारे, मारे जा रहे हैं किसान। जैसे कोई विदेशी मार रहा है किसान को, वैसे हमारे किसान मारे जा रहे हैं अपने ही देश के अंदर, अपने ही देश के अंदर जैसे लग रहा है कोई विदेशी हमको मार रहा है।
हम्म, हम्म, तो ये किसान का मुद्दा भी बनेगा क्या?
हाँ, क्यों किसान का मुद्दा हर जगह रहेगा। हम किसान हैं तो किसाने की बात करेंगे ना।
हम्म, ये जो चुनाव है वो कई मुद्दों पर भले ग्राउंड पर दिखता हो।
हम्म। हमको जात बिरादरी से थोड़े मतलब, हम पहले तो किसान है, हमारी बिरादरी किसान है, उसके बाद धर्म अरम करम सब बाद में है।
हम्म। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप Bharat ek nayi soch देख रहे हैं। अ, अब हम ऐसे ही ग्राउंड पर पहुंचेंगे अपनी चुनावी चक्का लेके और जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि इस बार चुनाव में माहौल क्या है।